अपनी बेटी निरुपमा की डेथ के बाद करिंसन भाई पटेल ने उसी के घर पे बुलाई जाने वाले नाम निर्मा से निर्मा वाशिंग पाउडर बनाने की शुरुआत करी उन्होंने अपनी B.S.E. in Chemistry के Experience के दम पर अपने घर के बैक याड में ही ये वाशिंग पाउडर त्यार करना शुरू कर दिया था वो रोज सुभा अपनी साइकिल पे ओफिस जाते समय निर्मा को डोर टू डोर सेल करते होए निकलते और ओफिस खतम होते ही दुबारा ये बेशते होए घर आ जाते थे करंसन भाई ने तीन साल इसे ऐसे ही बेचा और इन तीन सालों में उने काफी टाइम मिल गया अपना कंजियूमर बेस बनाने का और साथ ही साथ खुद को और अपने प्रॉडक्ट को इंप्रूव करते चले जाने का 1969 में जहां एक तरफ हिंदुस्तान युनिलीवर का सर्फ 13 रुपे में बिकरा था वहीं वो निर्मा को सिर्फ 3,5 रुपे में पेच कर मिडल क्लास लोगों को खुश कर रहे थे फिर 1972 में उन्होंने अपनी जॉब छोड़ कर एहमदाबाद के एक छोटे से इलाके में दुकान खोल ली और यही से उनकी प्रॉडक्ट ने लोकल लोगों के बीच तेजी पकड़नी शुरू कर दी जैसे जैसे उनका काम बढ़ता चला गया वो सेल्समैन और वरकर्स को हायर करते चले गए और इसी तरह कुछ सालों के अंदर अंदर निर्मा ने गुजरात में अपनी पकड़ बना ली बट गुजरात से बाहर निकल कर निर्मा को बाकी सिटीज में काफी निराशा का सामना करना पड़ा क्योंकि वहां रिडेलर्स उनसे क्रेडिट पर माल उठाते थे और जब कई महीनों बाद उनका सेल्समैन पेमेंट कलक्ट करने आता तो दुकानदार या तो उसे भगा देता था या फिर पैसो को अगले महीने पे टाल देता था उस समय मार्किट में बड़े-बड़े मल्टी नैशनल ब्रैंड्स के बीच निर्मा सर्वाइव भी नी कर पारी थी और धीरे-धीरे उसका सेल्स ग्राफ भी गिरने लगा था ये देखके करन्सन भाई ने अपने सभी एम्पलोईस की इमिजियेट मीटिंग बुलवाई और सब को स्ट्रिक्ट ओर्डर्स दे दिये कि जो पेमेंट करता है करे नहीं तो मार्किट से अपना सारा माल उठवाओ और आगे की सप्लाई भी रोग दो रातो रात मार्किट से निर्मा गायब हो जाने के बाद सभी रिटेलर्स और कॉम्पेडिटर्स को थोड़ा जटका लगा बट करंसन भाई के दिमाग में एक अलगी गेम चल रही थी उस समय हमारा देश बहुत तेजी से बदल रहा था और लोगों के घरों में टीवी भी बहुत तेजी से पहुचते चले जा रहे थे तो जैसे ही उनका स्टॉक मार्किट से वापस आया उन्होंने अपना सारा पैसा दूर दर्शन पर एक महीना एड पे एड चलवाने में लगा दिया इस एड ने मार्किट में इतना बड़ा इंपैक्ट छोड़ा कि अब हर किसी को बस निर्मा ही चाहिए था लोग डेली दुकानों पे निर्मा मांगने फौच जाया करते पर निर्मा कहीं मिल कहीं नीराजी दुकान वाले भी इतने दुखी हो गए कि पीछे से निर्मा वाले सप्लाइ नी दे रहे और लोगों की डिमांड पे डिमांड आये जा रही है करंसन भाई ने फिर से अपनी टीम की मीटिंग बुलवाई और इस बार निर्मा की सप्लाई कंटीन्यू करते होए उन्होंने सबके हाथ में एक डर्म्स एन कंडीशन्स का पेपर पकड़वा दिया जिसमें मोटा मोटा ये लिखा हुआ था कि अब से निर्मा कोई भी माल क्रेडिट पे नहीं देगी कैश ओन डिलिवरी करो और चलते बनो इस एक डिसीजन ने रातो रात उनके ब्रैंड की इमेज बदल दी और उन्हें उस वक्त के टॉप बिजनस प्लेयर्स की लाइन में जोड़ दिया और आज निर्मा पंदरा हज़ार के लिखा हुआ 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 है